हेलो फ्रेंड्स, कैप्सूल फोर जो मॉक टेस्ट है, जो Coastguard के लिए मैं अभी जो टेन सेट्स करा रहा हूँ डेली, और एक मैराथन क्लास के लिए भी मैंने एक, अ, सोचा है कि मैं संडे के दिन आपकी मैराथन क्लास लूँगा, जिसको आप ज़रूर ज्वाइन करिए। ज्वाइन Indian Navy पर टाइमिंग आपको टाइम आने पर बता दिया जाएगा बिफोर वन डे। तो अब ये कैप्सूल फोर को जो करा रहा हूँ इसके बारे में जानिए कि किस तरह से इसको करना है। मैं जानता हूँ कि ये एयरफोर्स में या Coastguard में दोनों में बेनिफिशियल रहेगा और ये आपके लिए कैप्सूल फोर के बारे में मैं सॉल्यूशन बता रहा हूँ। तो चलिए पहले फिर इसमें पैसेज दिया हुआ है, ज़रा आराम से पढ़ें और इसको समझें कि कहाँ क्या गया है। The Shehnai and the Nagaswaram are two important wind instrument. Shehnai और नागास्वरम दो बहुत ही महत्वपूर्ण वायु के इंस्ट्रूमेंट यानी उपकरण हैं, वाद्य यंत्र हैं of north and south India, जो दोनों जगह नॉर्थ में और साउथ इंडिया दोनों जगह लगाए जाते हैं, बजाए जाते हैं। They are heard not only in concert of classical music, केवल उनको क्लासिकल म्यूजिक में ही नहीं, बट ऑल्सो इन टेम्पल्स यानी मंदिरों में, and very commonly in wedding ceremonies, और शादियों में भी आपने देखा होगा शहनाई बजाई जाती है। Since they are considered mangala vidyas, इसको मंगल माना जाता है, बहुत शुभ माना जाता है, अस्पीशियस इंस्ट्रूमेंट के रूप में मंगल वाद्य यंत्र माना जाता है। And so they are close to the lives of ordinary people, इसलिए ऑर्डिनरी लोगों के बड़े दिल के करीब होते हैं। One of India's most ancient instrument, यानी भारत के जितने भी जो इंस्ट्रूमेंट पुराने हैं उनमें से एक शहनाई है, is believed to be the Persian origin, और ऐसा माना जाता है कि वो पर्शियन स्थान से आई, पारस, फारस की खाड़ी से आई है। अब पहला क्वेश्चन पूछा गया कि Nagaswaram is played by the application of, आप भी जानते हो, भले ही इसके अंदर मेंशन नहीं दिया है, लेकिन आप कह सकते हो कि इनको मुंह से ही बजाया जाता है, तो इसलिए आंसर इसका सी होगा। Shehnai is considered to be auspicious instrument यानी शुभ, an important instrument, a very ordinary और नन ऑफ दीज, तो इसका आंसर भी ए होना चाहिए क्योंकि भाई शुभ अवसर पर बजाया जाता है इसको। चलिए, Shehnai is played mostly in West India, Persia, eastern of India, north and south. हालांकि देखिए साउथ में नागास्वरम बजाया जाता है, लेकिन इसमें नॉर्थ अकेला वाला ऑप्शन नहीं है, तो आपको ए वाला मानना पड़ेगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं जिसमें हमको एरर पूछा गया है, फाइंड द एरर। अब एरर में देखिए नो सूनर, आपको बताया था नो सूनर में एक बात ध्यान रखनी है, एक तो इन्वर्जन होता है, दूसरी बात वेन नहीं आता या देन आता है, तो इसलिए इसमें देन लगाना पड़ेगा, है ना, तो इसलिए इसका आंसर है ना वो सेक्शन नंबर B, B is the correct answer. When की जगह आपने then लगाना है तो B is the correct answer. चलिए fill in the blanks with the correct verb, इसमें हमें वर्ब भरनी है। वर्ब के चैप्टर को बार बार रिवाइज करिए। If you had inform me, अगर आपने मुझे इन्फॉर्म किया होता तो मैं बहुत ज़्यादा कॉशस रहता, अर्थात C is the correct answer, क्योंकि यहाँ पर पहले में हैड प्लस थर्ड फॉर्म है तो दूसरे वाले में वुड have been होगा। आगे चलते हैं one word to be biased against, अगर कोई बायस्ड अगेंस्ट है तो इसको प्रिजुडाइज्ड बोलते हैं हम, तो आंसर will be सी। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम चलते हैं, नंबर सेवन आइडेंटिफाई करना है हमको the idioms and phrase. इसमें लिखा हुआ है carrot and stick policy. Carrot होती है गाजर और स्टिक होती है छड़ी, तो कभी मैं गाजर दूं और कभी मैं आपको छड़ी मारूं, तो इसका मतलब कभी मैं आपको पुरस्कार दूंगा और कभी मैं आपको मारूंगा, यानी रिवॉर्ड एंड पनिशमेंट, उसका आंसर है वो डी होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एंटोनिम्स, एंटोनिम्स का मतलब एक्सोडस का मीनिंग होता है बाहर जाना। अब बाहर जाना तो अंदर आना, इन्फ्लक्स, ऐसे भी पहचान सकते हो कि ई एक्स एक्सोडस है और इन अंदर है, तो इसलिए आंसर है वो ई होगा इसका। चलिए आगे क्वेश्चन दिया हुआ है number nine, synonyms prodigal. Prodigal कहते हैं ज़्यादा खर्चीला, और जब वो ज़्यादा खर्चीला होगा तो वो वेस्टफुल है, इसलिए इसका आंसर है वो डी होगा, ठीक है ना। चलिए आगे चलते हैं। बहुत ही स्टैंडर्ड क्वालिटी के मैंने ये सेट्स बनाए हुए हैं, इसको आप जो है इसलिए कहा भी जा रहा है कि आप इनको, अ, अगर परचेज करें तो आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद रहेगा, बाकी आपकी मर्जी है, हम कुछ नहीं कह सकते। चलिए अगला क्वेश्चन है find the correct spell word. Correct spell word को हम कैसे फाइंड आउट करेंगे? हमेशा ध्यान रखना दो बार एस आता है और दो बार टी आता है। याद करने का भी एक कुछ तरीका होता है कि दो बार टी के अगल बगल ई होना चाहिए, तो इसलिए आंसर है वो ई होगा। चलिए अगला क्वेश्चन हम चलते हैं, आइडेंटिफाई द करेक्ट प्रीपोजिशन। हमें प्रीपोजिशन भरनी है। अब प्रीपोजिशन में आपको बता दें कि अगर ये लिखा हुआ है पार्ट, अब पार्ट माने होता है अलग होना। अब अलग होने के लिए या तो हम लगाते हैं फ्रॉम या फिर लगाते हैं विद। तो यहाँ पर एक ही वर्ड ऐसा है पार्ट जो रिवर्स होता है, अर्थात इंसानों के लिए हम लगाते हैं फ्रॉम और वस्तुओं के लिए लगाते हैं विद। तो माई बिलोंगिंग्स यानी वस्तुएं हैं तो हमको आपको प्रीपोजिशन लगानी पड़ेगी विद, यानी सी आंसर होगा। It is difficult for me to part with my belongings. From मत लगा दीजिएगा, फ्रॉम होता है अगर ये होता है it is difficult for me to part from my father, तो लग जाता फ्रॉम। चलिए अगला है आर्टिकल भरना है। Professor Singh is going to university. अब प्रोफेसर हैं वो यूनिवर्सिटी में अपने काम से जा रहे हैं तो आर्टिकल लगने का मतलब ही नहीं निकलता, तो आंसर होगा डी। ए, जिस चीज़ का जो उद्देश्य है अगर उसी के लिए उसका यूज़ किया जा रहा है तो ध्यान दीजिए उसमें हम आर्टिकल नहीं लगाते। अगला है आपका question identify the correct indirect. Indirect में देखिए जरा, make me another suit like this. इसको बिल्कुल आसान तरीके से दिस का हमें चेंज क्या करना पड़ा, दैट। इसमें दिस है तो नहीं हो सकता, इसमें दिस है तो नहीं हो सकता, इसमें दैट है और इसमें भी दिस है, तो ये सीधा सीधा हो गया C answer. He asked the tailor to make him another suit like that, तो C is the correct answer.
चलिए अगले question find the voice voice पूछा गया है नंबर फोर्टीन में the noise of the traffic इसमें समझने की कोशिश करो वर्ब क्या है? केप्ट तो केप्ट के बाद ऑब्जेक्ट क्या होगा? मी तो मी के आंसर I was awake ढूंढेंगे। और I was kept awake अगर ढूंढें तो जरा गौर से देखें, सिवाय सी के अलावा किसी में है ही नहीं। तो आंसर will be सी पूरे सेंटेंस को भले ही नहीं आता हो, लेकिन आपको बस इतना देख सकते हो I was kept awake कहाँ लिखा है? इसमें देखो है नहीं, इसमें है नहीं, इसमें है नहीं। तो आंसर क्या होगा? सी हो जाएगा। चलिए अरेंज करना है, अगले क्वेश्चन को देखेंगे अगर हम तो अरेंज the following में देखिए they tell us जब भी सेंटेंस दिया हुआ they tell us तो they tell us के बाद हम कंजक्शन शुरुआत करेंगे दैट से और दैट्स का मतलब ये आर से स्टार्ट हो रहा है और आर से स्टार्ट होने वाला जरा गौर से देखें तो एक ही है तो आंसर will be सी तो देखिए आपको बता दें ये पंद्रह क्वेश्चन है, इनमें से अगर आपके थर्टीन या फोर्टीन क्वेश्चन हो जाते हैं तो आपका सिलेक्शन श्योर है। पर हाँ आप खुद भी समझ रहे होंगे कि अब स्टैंडर्ड क्वालिटी के एग्जाम्स आ रहे हैं, स्टैंडर्ड बच्चे बैठ रहे हैं, तो आपका उन चीज़ों से काम नहीं बनेगा जो हल्का फुल्का आप लोगों ने पढ़ा हुआ है। तो सलाह दूंगा कि आप ज़रूर इन प्रैक्टिस सेट को करिए जितने दिनों के लिए मैं करा रहा हूँ। Thank you.